नमस्कार everyone, welcome back. You are watching Gnostic. My name is Lokesh. This is part 65. चलते हैं अपने नेक्स्ट वर्ड पे, सैंक्टिट्यूड। ठीक है, सैंक्टिट्यूड पवित्रता। पिछली वीडियो में हमने डिस्कस किया था सैंक्टम सैंक्टोरम, तो जो पवित्र जगह होती है उसे कहते हैं सैंक्टिट्यूड। क्वालिटी और state of being holiness which is holy, sacred, ठीक है, हाईएस्ट ऑर्डर, तो ये सब सेक्रेडनेस, सैंक्टिटी, होलीनेस, गॉडलीनेस, जहाँ पे डिफरेंट रिलीजन के अपने भगवान रहते हैं, बेसिकली वही उसी वर्ड को लेकर रिलेट करना है। पाइटी, डिवोशन, रेवरेंस, रिस्पेक्टफुल है, प्योरिटी, तो ब्लेस है, राइचियसनेस है और सेंटलीनेस है। आगे चलते हैं, सेंग्वाइनरी, ठीक है, सेंग्वाइनरी का मतलब होता है खून का प्यासा, ठीक है, ब्लड थर्स्टी, वैम्पायर भी कह सकते हो आप वैसे से। इन्वॉल्विंग और कॉजिंग मच ब्लड शेड, जो ब्लड शेड करे, असैसिन, मर्सिनरी, तो ये कुछ वर्ड्स हैं। तो blood, glory, violent, murderous, brutal, sanguineous, ठीक है, क्रूल, सैवेज, फिरोशियस, डेडली मतलब होता है लीथल, और ब्लड थर्स्टी तो है ही अपना। स्पोरोफिक, स्वादिष्ट, तो this might be a repeat word, तो इसको रिवीजन के तौर पर ले लो आप, ठीक है। प्रोड्यूसिंग और इम्पार्टिंग फ्लेवर और टेस्ट, स्पोरोफिक, तो फ्लेवरफुल है, टेस्टी है, appetising, palatable, savoury, mouth watering, salivating, delicious, delectable, toothsome, piquant, zesty, tangy, spicy, ठीक है, कईयों को स्पाइसी पसंद नहीं है तो इसको हटा दो। आगे चलते। सैटचल, थैला, सैटचल का मतलब होता है थैला, ठीक है, तो S A T C H E L, तो ये थैले को डिस्क्राइब किया हुआ है। अब bag carried on the shoulder by a long strap, typically closed by a flap, ठीक है, तो ये झोला की बात कर रहे हैं, ठीक है, विद अ फ्लैप। ये रहा फ्लैप, कितनी बढ़िया ड्राइंग बनाई है मैंने। तो इसी के साथ आगे चलते हैं। अब बैग पाउच है, टोटे, तो ये टोटे टोटे वाला वो नहीं है गाना कि टोटे टोटे हो गया दिल टोटे टोटे, तो ये दिस इज टोटे, अ बैग।
नैपसैक, बैकपैक, रकसैक, ठीक है, carry all, haversack, hand bag, suitcase, briefcase, ये केस वो केस, ठीक है। सेवर का मतलब हमने एक सिनोनिम्स में देखा था, स्वाद वाला, और डिस्टिंक्टिव टेस्ट और स्मेल विच इज़ गुड, ठीक है। Flavour, taste, relish, aroma, tang, zest, savouriness, enjoy, appreciate, appreciate और रेवल इन, जिसमें आप इंडल्ज करना पसंद करो, ठीक है। स्कैब्रस का मतलब होता है कठोर है जो, और कठोर के सेंस में जैसे टॉर्टोइज होता है, तो जो शेल होता है जो ऊपर का कठोर होता है, टू प्रोटेक्ट, ठीक है, टू प्रोटेक्ट द एनिमल। तो रफ है जो covered with as if a scab, तो ऊपर की कवरिंग आप मान लो, ठीक है। रफ, रग्ड, कोरस, हार्श है जो, प्रिकली है, scandalous, indecent, obscene, uneven, stony. तो ये बेसिकली प्रोटेक्शन के तौर पे आप ले लो, या फिर इमोशनल के तौर पे आप ले सकते हो। जैसे हमारे इमोशनली हमारे गार्ड अप रहते हैं, कोई स्ट्रेंजर के आगे हम खुलते नहीं हैं, ठीक है, तो वो भी क्या है, आप थोड़े सख्त हो जा-, हो जाते हो, ठीक है, कॉशन। तो आगे चलते हैं। स्कैरामाउच, स्कैरामाउच, ठीक है, डरपोक को कहते हैं। कावर्डली ब्रैगेट, तो ब्रैगार्ट या ब्रैगेट। पॉल्ट्रून, ठीक है, पॉल्ट्रून को याद कर लो, जिसकी पतलून हो जाएगी गीली। कावर्ड, डेस्टर्ड, ठीक है, शो ऑफ, शो ऑफ कर रहा है बट वो है अंदर से डरपोक, जिसे कहते हैं हम put your game face on. Recreant actor है जो, ठीक है, रेनिग्रेट, बोस्टफुल मतलब डींगे जो मारते हैं, ठीक है, और वीक पर, तो इसका मतलब आप बेसिकली ये समझ लो, स्कैरामाउच का मतलब डरपोक पर्सन, ठीक है। तो स्कूफ, S C O double F, मजाक उड़ाना किसी का, टू स्पीक समवन और about something in a scornful, derisive और मॉकरी वे। तो मॉक करना, ridicule, deride, jeer, J double E R, sneer, taunt मारना, scorn, laugh at, poke fun at और रिवाइल। स्क्रीच का मतलब होता है चीखना, चिल्लाना, शोर मचाना, make a loud harsh cry और साउंड। तो shriek, scream, yelp, squawk, S Q U A W K, howl, yowl, yell, bark, shout, shrill cry.
स्क्रीबैशियस, स्क्रिबल से इसको रिलेट कर सकते हैं हम, ठीक है। तो स्क्रीबैशियस जिसको लिखने का शौक हो, और जैसे आप मेरी हैंडराइटिंग जान रहे हो तो आपको समझ गया होगा कि मेरे को लिखने का शौक नहीं है, ठीक है। तो बट इस बंदे को लिखने का शौक है, इसको कहते हैं scribbacious, fond of writing, given to writing, ठीक है। लेटर लिखने का, लेखन प्रिय, तो राइटरली, लिटरली माइंडेड, ठीक है, उसको अपने वर्ड्स को लिखने में मज़ा आता है, तो राइटर, तो हैबिचुएटेड टू राइटिंग, ठीक है। कुछ लोग डेली अपना जर्नल मेंटेन करते हैं क्या क्या किया दिन में, तो वो एक अच्छी हैबिट है, ठीक है, तो उसे करना चाहिए, डिजिटल फॉर्म में करना चाहिए अगर कन्वीनियंस चाहिए तो, बट यहाँ पर डिजिटल का कोई सेंस नहीं है, तो आगे चलते हैं, ठीक है। स्क्रम्पटियस, स्क्रम्पटियस का मतलब होता है स्वादिष्ट, tasty, delicious, delightful, delectable, pleasing, mouth watering, salivating, splendid, luscious, tasty, appetising, palatable, toothsome, ये सब है। स्क्रूपलस, जो कि देखो स्क्रूपलस का मतलब वो है जो गलत गलती करने से बचे, तो उसके कॉन्टेक्स्ट कुछ भी हो सकते हैं, या तो उसको उस गलती की सज़ा मिल गई हो, ठीक है, जिसे कहते हैं डेटरेंट, या फिर उसको पनिशमेंट से डर है, ठीक है, तो डेटर हो रहा है, वो बच रहा है, और या फिर उसकी हैबिट है कि वो कोई गलती ना करे, परफेक्शनिस्ट, तो कॉन्टेक्स्ट इंपॉर्टेंट है। तो इसका मतलब ये है, ये बंदा वो है जो गलती नहीं करता है। तो diligent, thorough, extremely attentive to detail, very concern about not doing something wrong, ठीक है, या फिर very concern to avoid doing wrong. Conscientious, meticulous, careful, diligent, thorough, attentive, cautious, rigorous, precise, fastidious. Next word है scruffle, S C U double F L E. ये कंफ्यूज्ड फाइट होती है, नोक झोंक जिसे कहते हैं, ठीक है, अ शॉर्ट और कंफ्यूज्ड फाइट और स्ट्रगल, ठीक है, तो झगड़ा, नोक झोंक, ये सब, तू तू मैं मैं, ये सब। Brawl, skirmish, tussle, small fight, clash, altercation, confrontation, fracas, ruckus, melee, rumble, quarrel, ठीक है।
नेक्स्ट है अपना स्कूरिलस, इसका मतलब होता है जो कि अपमानजनक है, ठीक है। हमने डेफेमेशन देखा था, वही है। Making or spreading scandalous claim about someone with intention to damage their reputation. तो ये डेफेमेशन की पूरी डेफिनेशन लिख दी यहाँ पे, स्कूरिलस, ठीक है। तो डिफेम करना, slanderous, libellous, abusive, derogatory, vitriolic, calumnious, malicious, scandalous, offensive, insulting, disparaging. Scurvy का मतलब होता है it is a deficiency of vitamin C, ठीक है, बट इसको दुर्बलता के तौर पर भी ले लिया है, ठीक है, स्कर्वी को मतलब जनरलाइज कर लिया अगर आप में कुछ कमी है तो, ठीक है। तो जो डेफिशिएंसी है इसको क्या कर लिया है, जनरलाइज कर लिया है, अगर कोई भी त्रुटि है फिजियोलॉजिकली आपकी बॉडी में, ठीक है। A disease caused by deficiency of vitamin C, तो दुर्बलता। तो मल्टीविटामिन दो तरह के होते हैं, एक होता है फैट सॉल्युबल, एक होता है वाटर सॉल्युबल। तो ये विटामिन सी क्या है, वाटर सॉल्युबल है। माल न्यूट्रिशनिस्ट या malnutrition, deficiency, weakness, ailment, illness, disorder, infirmity, sickness, debility, disease, malady. ये जो वर्ड है ना मालेडी, इसकी आपको हिस्ट्री मैंने पहले बोल रखी है बट दोबारा बोलता हूँ। तो वैसे प्रॉपर बोलते थे माई लेडी। जो नोबल मैन होते थे यूरोपियन में, रिच फैमिली वाले, वो एक दूसरे को बोलते थे माई लेडी। जो पुअर पीपल होते थे ना, सिटाडेल में रहते थे, ठीक है, तो ये, ये नोबल लोग रहते थे ऊपर, ठीक है, ये सिटाडेल है, यहाँ पे ऊपर रिच लोग रहते थे, तो किसी लेडी को संबोधित करना होता था तो बोलते थे माई लेडी, ठीक है। तो जो नीचे रहते थे ना गरीब लोग, ठीक है, वो जब अगर किसी नोबल लेडी को बोलते थे तो बोलते थे माँ लेडी, माई लेडी नहीं माँ लेडी। तो ये उसी से आया है, मतलब वो डिजीज़ प्रोन है वो, ठीक है, वीक लोग हैं, फीबल लोग हैं, कुछ भी एडजेक्टिव या ऐड कर लो तो उस सेंस में ये वर्ड है माँ लेडी, ठीक है, इन्फीरियर। चलो आगे चलते हैं। सिबैशियस, सिबैशियस कुछ नहीं है, क्या बोलते हैं, producing oil in the body. जैसे हमारे क्या होता है, नोज़, कईयों की ऑयली स्किन होती है तो नोज़ में भी ऑयल होता है। ब्लैक हेड जिसे कहते हैं ना, ब्लैक हेड कुछ नहीं होता है, ब्लैक हेड कुछ नहीं होता है, जो हमारी नोज़ होती है ना, ठीक है, तो ऑयल सिक्रीट होता है, ठीक है। तो जब ऑयल वो पोर से बाहर आता है और वो एयर के कांटेक्ट में सूख जाता है तो वो काला पड़ जाता है, तो उसे ब्लैक हेड कहते हैं। तो ऐसी, ठीक है। तो producing a substance like oil in the body, तो तेलजनक। और इसका एक, एक वर्ड है सीबम। क्या है? ऑयली सब्सटेंस है produce by gland in our body, ठीक है। तो oily, greasy, fatty, fat, unctuous. तो अपना नेक्स्ट वर्ड है सिडिशियस, ठीक है, देशद्रोही जिसे कहते हैं, और या फिर द्रोही, ठीक है, जो बात ना माने। Inciting, causing people to rebel against the authority of the state और मोनार्की, ठीक है। तो डेफिनेशन ऑफ देशद्रोही। रेबलस, सबवर्सिव, इंसर्जेंट, ट्रेजनस, म्यूटिनस, जो म्यूटिनी करे, ठीक है। इसका स्ट्रॉन्ग वर्ड है terrorist. Revolutionary, disloyal, disloyal towards the present state या प्रेजेंट अथॉरिटी। इंसरेक्शनरी, इंसरेक्शनरी, इंसीडियरी, एनार्की, तो एनार्किस्ट, ठीक है। सेडुलस, सेडुलस का मतलब होता है मेहनती, डेडिकेशन, डिलीजेंस। आई गेस ये रिपीट हो रहा है तो रिवीजन के तौर पर ले लो। तो diligent, assiduous, industrious, hard working, conscientious, thorough, meticulous, careful, attentive, ठीक है, स्टूडियस, जीलस, ठीक है, जो हार ना माने उसे कहते हैं परसीवरेंस, ठीक है। स्प्राइटफुल का मतलब होता है फुल ऑफ एनर्जी, उत्साहपूर्ण या उत्साहयुक्त, इंथुजियाज्म, जील एंड जेस्ट से रिलेट कर लो, जहाँ पे भी वो उत्साह आ गया ना, जील एंड जेस्ट, ठीक है। लाइवली, स्पिरिटेड, एनी-, एनिमेटेड, विवाशियस, ठीक है, इन दोनों, दोनों का मतलब है lively. Exuberant, energetic, buoyant, vibrant, dynamic, enthusiastic, high spirited, peppy. तो आज का लास्ट वर्ड है स्प्रूस, ठीक है, इसका मतलब होता है नीट इन अपीयरेंस, दिखने में अच्छा, स्मार्टली ड्रेस।
तो neat, tidy, trim, dapper, well groomed, ठीक है। तो इसका प्रॉपर सिनोनिम्स कहेंगे ग्रूम्ड जो है, ठीक है। ग्रूम मतलब बाल प्रॉपरली टक्ड हैं, ड्रेस हैं, कट हैं, ठीक है, और नेल्स कट हैं, और शर्ट या टी शर्ट जो भी है टक्ड इन है या प्रॉपरली वेल प्रेस्ड है, शू पॉलिश्ड हैं, ठीक है, कपड़े वॉश्ड हैं, तो ये सब है, सब ये सब में आता है, ग्रूमिंग में आता है ये सब, ठीक है। ईयर क्लीन है, तो ये सब, ठीक है। Stylish, fashionable, elegant, polish, suave, debonair और चीक। तो ये थे आज के ट्वेंटी वर्ड्स। अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।